लागो लावडिया नवदे विद्याले सुरेंद्रनंगर रांगधरा गुजराच से क्लास सेवन्थ के लिए एक आज वीडियो बनाने जा रहा हूं तो आज हम सेवन्थ के वच्चों आपके लिए ताल की बात करेंगे ताल का नाम है रूपक तो रूपक जो है इसके साथ मात्रा का ताल है यह आपको ताल में देखे मात्राएं होती है और मात्राएं मिलके ताल बनते हैं तो ताल जो है मात्रा जो है यूनिट ऑब दे ताल सभी मात्राएं लिकठा मिलके एक ताल बनता है तो यह साथ मात्रा का ताल है इसमें पहले जो तीन इस खंड में इसको भी भाजित किया गया है साथ मात्राओं को तीन खंड है इसके और प्रत्य खंड में करमशव तीन दो-दो मात्रा है यानि पहले खंड में तीन और बाकी के दो में दो-दो मात्रा आए है पहली मात्रा उसके खाली है इसको दिखाया है जीरो से और दूसरी जो है चौथी मात्रा पे पहली ताली हाई है तो इसको एक नंबर दिया है और दूसर यह स्वरलिपी जो स्क्रिप्ट होती है इसके नियम होते हैं इस प्रकार से इसको लिखा जाता है तो यह है और इसको हम मात्रा गिन के हाथ से ताली बजा के हमको पहले अभ्यास करवाते थे तो जाब हम छोटे थे आप भी एक पेराल छोटे हैं तो इस प्रकार से इसका अभ्यास करना चाहिए तो हम इससे इस प्रकार से देखते हैं जबक ₌ड कि एक टूझ एक कम यह है沒्सका अमत्दमे खालि एक दो थिन चार पानत खेशा एक दो थिन चार पान खेशा यह check on प्यारs प्रणी तीन प्रार नार्थ है लिए, अप्सर जो टाल है उतने हैं पहलो पहली से फाली के प्र ह duas, तुम पेलर, इसमें सम नहीं है खाली है और हम इसके बोल भी इस परकार से बंग के पहले इस सीख दें तो जैसे इस प्रकार से इसको मात्रा इनके बोले जाते हैं अब इसको तबला को जरा लेते हैं इसको बड़ा खिसका के और इस पर आपको सुनाते हैं मुआखके दरसमतु है, बजना ईसको इसी पर है और इसके आजयर पक्रार सुण के हमको छलना चाहिए कि यह कौनसा टाल बज रहा है यह तिन थिन ना दिन ना तो इस प्रकार से इसको बजाते हैं और इस ताल में बहुत सारे गानों की जो composition में भक्ति में इसके गाने जो होते हैं इसमें ये दाल अधिक प्रयोग होता है तो जैसे कि ये हम सुने हैं श्री राम चंद्रति पालूल भजबन अलन भववयदार्वन ये है तुई राम है तुई रहीम है तुई ग्रेशन है तुई करीम है ये सारे जो इस प्रकार के गाने है इसमें चलते हैं ये बनाने में इसका प्रयोग किया रहता है तो ये बड़ा प्यारा ही ताल है बहुत अच्छा और सुगम संगीत गजले इत्यादी में भी बज़ता है ये ताल और बहुत अच्छा लगता है सौफिस्टिकेटर दाल है और आप इसको जरा देखिए घर में अभ्यास करिए सुनिये इसको पहला देखिए और इसको मन में गुन गुनाईए मात्राएं किनने का भी अभ्यास करिए और इसके बोल भी याद करने की कोशिश करिए और अपना ख्याद रखें बाई ये क्याद